नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपनी YouTube channel quality content studio पर। तो दोस्तों हम पढ़ रहे हैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास और मध्यकालीन भारतीय इतिहास की श्रृंखला के अंतर्गत आज हम लोग कवर करने वाले हैं विजयनगर और बहमनी साम्राज्य से संबंधित इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉप 60 MCQs जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से सेलेक्टिव और मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि प्रसिद्ध ऐतिहासिक स्थल हम्पी वर्तमान में किस जिले में स्थित है? अहमदाबाद, बीजापुर, बेल्लारी या फिर रायपुर में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, बेल्लारी में। बेल्लारी दोस्तों कर्नाटक की डिस्ट्रिक्ट है, यानी कि कर्नाटक का जिला है। सेकेंड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर के किस शासक के शासनकाल में बहमनी राजवंश के मध्य संघर्ष प्रारंभ हुआ था? देवराय प्रथम, बुक्का प्रथम, देवराय द्वितीय या फिर हरिहर एवं बुक्का के शासनकाल में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, हरिहर एवं बुक्का के शासनकाल में दोस्तों विजयनगर और बहमनी साम्राज्य के मध्य संघर्ष प्रारंभ हो गया था। विजयनगर की स्थापना दोस्तों हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने की थी। इसकी स्थापना हुई थी दोस्तों 1336 ईस्वी में, जबकि दोस्तों बहमनी साम्राज्य की स्थापना हुई थी इसके 11 साल बाद, यानी कि 1347 ईस्वी में। तो दोस्तों दोनों पॉइंट आपने याद रखने हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कृष्णदेवराय के दरबार में अष्टदिग्गज कौन थे? आठ विदेश मंत्री, आठ कलाकार, आठ तेलुगु कवि या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कृष्णदेवराय के दरबार में दोस्तों आठ तेलुगु कवि रहते थे, जिन्हें अष्टदिग्गज के नाम से जाना जाता था। फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर साम्राज्य किस नदी के तट पर स्थित था? नील नदी, कृष्णा नदी, कावेरी नदी या फिर तुंगभद्रा नदी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, विजयनगर साम्राज्य दोस्तों तुंगभद्रा नदी के निकट स्थित था। तुंगभद्रा नदी दोस्तों वर्तमान में कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में बहती है। फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर के शासक कृष्णदेवराय ने गोलकुंडा का युद्ध किसके विरुद्ध लड़ा था? कुली कुतुब शाह, देवराय प्रथम, महाराणा प्रताप या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A, Quli Qutb Shah और देवराय के मध्य दोस्तों गोलकुंडा का युद्ध हुआ था। सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर साम्राज्य के राजवंशों का सही क्रम बताइए। तो इस प्रकार देखें तो दोस्तों विजयनगर के साम्राज्य में सबसे पहला वंश बना था संगम वंश, फिर सालुव वंश, इसके बाद वंश बना दोस्तों तुलुव वंश और इस वंश का अंतिम वंश माना जाता है दोस्तों आरवीडू वंश को। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा option number third D C B A.
सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने कब की थी? 1333, 1336, 1335 या फिर 1340 में, जो कि हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 1336 ईस्वी में दोस्तों हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों ने विजयनगर की स्थापना की थी। विजयनगर दोस्तों एक हिंदू राज था, जबकि बहमनी साम्राज्य दोस्तों एक मुस्लिम साम्राज्य था। एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि तालीकोटा का युद्ध कब हुआ था? तो दोस्तों तालीकोटा का युद्ध हुआ था ऑप्शन नंबर ए पंद्रह सौ पैंसठ ईस्वी में। नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि हरिहर एवं बुक्का ने किसके प्रभाव में आकर पुनः हिंदू धर्म ग्रहण कर लिया था? एक बार दोस्तों मोहम्मद बिन तुगलक ने हरिहर एवं बुक्का को बंदी बनाकर जबरन इस्लाम धर्म स्वीकार करवा दिया था, लेकिन दोस्तों हरिहर एवं बुक्का ने पुनः गुरु विद्यारण्य के संपर्क में आकर हिंदू धर्म पुनः ग्रहण कर लिया था। तो इस प्रकार इसका राइट आंसर हो जाएगा option number C. Ten number question है हमारा कि तुलुव वंश के संस्थापक कौन हैं? देवराय प्रथम, वीर नरसिंह, हरिहर प्रथम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी वीर नरसिंह दोस्तों तुलुव वंश के संस्थापक माने जाते हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने किसे अपनी राजधानी बनाई थी? तो दोस्तों अलाउद्दीन हसन शाह ने अपने नाम पर बहमनी साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में की थी और बहमनी साम्राज्य को दोस्तों उसने कई प्रांतों में डिवाइड कर दिया था। और दोस्तों सर्वप्रथम बहमनी साम्राज्य में उसने गुलबर्गा को अपनी राजधानी बनाई थी। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा option number C. Twelve number question है हमारा कि किसने सन तेरह सौ छियालीस ईस्वी में होसियल को जीतकर विजयनगर में शामिल किया? हरिहर प्रथम, बुक्का प्रथम, देवराय प्रथम या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए हरिहर प्रथम ने दोस्तों तेरह सौ छियालीस ईस्वी में होसियल को जीतकर विजयनगर में शामिल किया था। थर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि इनमें से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो एक तरफ दोस्तों राज्य दिए गए हैं और दूसरी तरफ उससे संबंधित राजवंश दिए गए हैं जो उस राज्य में शासन कर रहे थे। जैसे कि दोस्तों बरार में इमाद शाही राजवंश का शासन था, ये ऑप्शन सही है। अहमदनगर में दोस्तों निजाम शाही शासन था, ये भी ऑप्शन सही है। बीजापुर में दोस्तों जाट राजवंश का शासन था, ये ऑप्शन दोस्तों गलत है क्योंकि उस समय बीजापुर में दोस्तों आदिल शाही राजवंश का शासन था। उसी तरह दोस्तों गोलकुंडा में कुतुब शाही राजवंश का शासन था, ये भी ऑप्शन सही है। तो दोस्तों चारों ऑप्शन दोस्तों आपने याद रखने हैं क्योंकि ये पूछे जा सकते हैं।
फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि Madhyakalin Bharat के निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य सबसे पहले स्थापित हुआ था? बहमनी साम्राज्य, जौनपुर, गोलकुंडा या खानदेश? तो दोस्तों इन तीनों राज्यों की कंपैरिजन में ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। बहमनी साम्राज्य की स्थापना दोस्तों इन राज्यों की तुलना में सबसे पहले स्थापित हुआ था। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि अहमद शाह ने गुलबर्गा के पश्चात किसे अपनी राजधानी बनाई? बीजापुर, गोलकुंडा, बरार या बीदर को? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, गुलबर्गा के पश्चात दोस्तों अहमद शाह ने अपनी राजधानी बनाई थी बीदर को, और बीदर का नाम बदलकर उसने मोहम्मदाबाद रखा था। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? जैसे कि दोस्तों एक तरफ शासक दिए गए हैं और दूसरी तरफ उसे संबंधित उपाधि दी गई है। जैसे कि दोस्तों कृष्णदेव राय ने आंध्र भोज की उपाधि धारण की थी, ये ऑप्शन सही है। हरिहर द्वितीय ने दोस्तों राज परमेश्वर की उपाधि धारण की थी, ये भी ऑप्शन सही है। इसके अलावा दोस्तों हरिहर द्वितीय ने महाराजा धीराज की भी उपाधि धारण की थी। देवराय प्रथम ने दोस्तों गज वेंटकर की उपाधि धारण की थी, यह ऑप्शन दोस्तों गलत है। देवराय द्वितीय ने दोस्तों गज वेंटकर की उपाधि धारण की थी, ना कि देवराय प्रथम ने। तो यहाँ पर दोस्तों आप याद रखिएगा कि देवराय द्वितीय या देवराय सेकंड ने गज वेंटकर की उपाधि धारण की थी। इसी तरह दोस्तों बुक्का प्रथम ने वेद मार्ग प्रतिष्ठापक की उपाधि धारण की थी। ये सभी उपाधियां दोस्तों आपने याद रखनी है। सेवनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि हम्पी किस साम्राज्य का अवशेष है? बहमनी, चोल, पांडे या फिर विजयनगर? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, विजयनगर का दोस्तों साम्राज्य का अवशेष माना जाता है हम्पी। एटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से विजयनगर साम्राज्य का प्रथम शासक कौन था जिसने पुर्तगालियों के साथ संधि की थी? हरिहर प्रथम, बुक्का द्वितीय, कृष्णदेव राय या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, विजयनगर के प्रथम शासक थे दोस्तों कृष्णदेव राय, जिन्होंने पुर्तगालियों के साथ सर्वप्रथम संधि की थी। नाइनटीन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि बहमनी राजवंश की स्थापना किसने की थी, जो कि कई बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी दोस्तों, अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने अपने नाम पर दोस्तों बहमनी साम्राज्य की स्थापना की थी। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि तेलुगु भाषा की प्रसिद्ध ग्रंथ आमुक्त माल्यद या फिर विष्णुव्रतीय किसने लिखी थी? कृष्णदेव राय ने, हरिहर द्वितीय ने, तेनाली राम ने या फिर अहमद शाह ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए, कृष्णदेव राय ने दोस्तों आमुक्त माल्यद नामक ग्रंथ की रचना की थी, जो तेलुगु भाषा की ग्रंथ थी।
कृष्णदेवराय दोस्तों तेलुगु और संस्कृत भाषा में काफ़ी रुचि भी रखते थे। 21 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किस शासक ने विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण करवाया था? देवराय प्रथम ने, देवराय द्वितीय ने, हरिहर प्रथम ने या फिर कृष्णदेव राय जी ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, कृष्णदेव राय जी ने दोस्तों हम्पी में स्थित विट्ठल स्वामी मंदिर का निर्माण करवाया था। 22 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि किस संगम वंशी शासक को पौण देवराय भी कहा जाता है, यानी कि पौण देवराय किसका अन्य नाम था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, देवराय द्वितीय का नाम दोस्तों पौण देवराय भी था। 23 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि प्रसिद्ध विरूपाक्ष मंदिर कहाँ स्थित है? गोलकुंडा में, हम्पी में, गुजरात में या फिर अहमदाबाद में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, हम्पी में दोस्तों विरूपाक्ष मंदिर स्थित है। 24 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किसके शासनकाल को तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग कहा जाता है? देवराय प्रथम, बुक्का प्रथम, कृष्णदेवराय या फिर हरिहर द्वितीय के शासनकाल को? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, कृष्णदेवराय के शासनकाल में दोस्तों तेलुगु साहित्य का एक्चुअल में काफ़ी विकास हुआ था। इसी कारण दोस्तों कृष्णदेवराय के शासनकाल को तेलुगु साहित्य का क्लासिक युग कहा जाता है। 25 नंबर क्वेश्चन है हमारा, कृष्णदेवराय किसके समकालीन थे? अकबर, बाबर, हुमायूं या फिर शेरशाह सूरी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, कृष्णदेवराय जी दोस्तों बाबर के समकालीन थे। 26 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर कहाँ स्थित है? गोलकुंडा, कोलकाता, मदुरई या फिर गुजरात में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, मदुरई में दोस्तों मीनाक्षी मंदिर स्थित है और मदुरई पड़ता है दोस्तों तमिलनाडु में। 27 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से बीजापुर का गोल गुंबद किसका मकबरा है? तो दोस्तों किसके मकबरे को बीजापुर का गोल गुंबद कहा जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, Mohammad Adil Shah का मकबरा दोस्तों बीजापुर का गोल गुंबद के नाम से भी जाना जाता है। 28 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस युद्ध के पश्चात विजयनगर साम्राज्य के युग का अंत हो गया? यानी कि विजयनगर साम्राज्य किसी युद्ध के बाद टूटने लगा और अंत में उसका अंत हो गया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, तालीकोटा का युद्ध में दोस्तों विजयनगर साम्राज्य बुरी तरह से पराजित हो गया था और इस युद्ध के बाद ही दोस्तों विजयनगर के युग का अंत होने लगा था। तालीकोटा का युद्ध हुआ था दोस्तों तेरह सौ पैंसठ ईस्वी में। यह भी पॉइंट आपने याद रखना है।
29 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कृष्णदेवराय ने निम्न में से किसका निर्माण नहीं करवाया था? हजारा रामा स्वामी मंदिर का, मीनाक्षी मंदिर का, विट्ठल स्वामी मंदिर का या फिर कृष्णा स्वामी मंदिर का? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी, मीनाक्षी मंदिर के अलावा दोस्तों हजारा स्वामी मंदिर, विट्ठल स्वामी मंदिर, कृष्णा स्वामी मंदिर, इन तीनों का निर्माण कृष्णदेवराय जी ने करवाया था। थर्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से किस भाषा में कृष्णदेवराय ने आमुक्त माल्यद नामक काव्य की रचना की थी? संस्कृत, तेलुगु, कन्नड़ या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्त को तेलुगु भाषा में कृष्णदेवराय जी ने आमुक्त माल्यद नामक काव्य की रचना की थी। थर्टी वन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किसने मद्रा विजय नामक ग्रंथ में अपने पति के विजय अभियान का वर्णन किया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी गंगा देवी ने। थर्टी टू नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजय साम्राज्य की आर्थिक व्यवस्था का मुख्य स्रोत क्या था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी भू राजस्व के आधार पर दोस्तों विजयनगर साम्राज्य की आर्थिक व्यवस्था चलती थी। थर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से विजयनगर का प्रथम शासक जिसने बहमनियों से गोवा छीना था। तो दोस्तों बहमनियों से गोवा किसने छीना था विजयनगर साम्राज्य के किस शासक ने? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों हरिहर द्वितीय ने। थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है हमारा कि मुसलमानों को सेना में नियुक्त करने वाला विजयनगर का प्रथम शासक कौन था? देवराय प्रथम, हरिहर प्रथम, कृष्णदेवराय या फिर इनमें से कोई नहीं। चूंकि दोस्तों विजयनगर साम्राज्य एक हिंदू साम्राज्य था और एक हिंदू साम्राज्य की सेना में मुसलमानों को नियुक्त करने वाला विजयनगर का प्रथम शासक था ऑप्शन नंबर ए दोस्तों देवराय प्रथम। थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र विजयनगर के शासकों और बहमनी के शासकों के मध्य विवाद का विषय था? यानी कि किस क्षेत्र को लेकर विजयनगर और बहमनी राजवंश के मध्य विवाद हुआ करते थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों कृष्णा एवं तुंगभद्रा नदी का द्वाब क्षेत्र। द्वाब क्षेत्र दोस्तों एक ऐसा क्षेत्र होता है जो एक फर्टाइल एरिया होता है, जो दो पानी या दो नदियों के बीच का क्षेत्र होता है। तो इस क्षेत्र को लेकर ही दोस्तों विजयनगर और बहमनी साम्राज्य के मध्य अक्सर ही युद्ध हुआ करते थे। थर्टी सिक्स नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से चार मीनार कहाँ स्थित है? अहमदाबाद में, अहमदनगर में, हैदराबाद में या फिर इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, चार मीनार दोस्तों हैदराबाद में स्थित है। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? अभी दोस्तों हमने पढ़ा कि चार मीनार हैदराबाद में स्थित है, इसका निर्माण दोस्तों किसने करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा option number B Quli Qutb Shah ने। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कौन सा स्थान विजयनगर साम्राज्य में गलीचा निर्माण के लिए प्रसिद्ध था? गलीचा दोस्तों एक प्रकार की वस्त्र की कालीन होती थी। इस कालीन को बनाने के लिए दोस्तों ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, का कालीकट काफ़ी फेमस था।
39 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विश्व का दूसरा सबसे बड़ा गोल गुंबद बीजापुर का गोल गुंबद का निर्माण किसने करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number A Mohammad Adil Shah ने दोस्तों अपने मकबरे का निर्माण करवाया था, उसे ही दोस्तों बीजापुर का गोल गुंबद कहा जाता है। ये विश्व का सबसे दूसरा सबसे बड़ा गोल गुंबद माना जाता है। फोर्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि इटली यात्री निकोलस कोंटी ने किसके शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी देवराय प्रथम के शासनकाल में इटली यात्री निकोलस कोंटी ने विजयनगर की यात्रा की थी। 41 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि फ्रांसीसी यात्री अब्दुल रज्जाक ने किसके शासनकाल में विजयनगर की यात्रा की थी? तो दोस्तों अभी हमने पढ़ा कि देवराय प्रथम के शासनकाल में एक इटली यात्री निकोलस कोंटी आया था, जबकि दोस्तों फ्रांसीसी यात्री अब्दुल रज्जाक किसके शासनकाल में आया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दोस्तों देवराय सेकंड या देवराय द्वितीय के शासनकाल में एक फ्रांसीसी यात्री अब्दुल रज्जाक आया था, जबकि दोस्तों इटली यात्री निकोलस कोंटी देवराय फर्स्ट यानी कि देवराय प्रथम के शासनकाल में आया था। 42 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि मदुरई स्थित मीनाक्षी मंदिर का निर्माण करवाया था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी मदुरई के नायकों ने दोस्तों तमिलनाडु के मदुरई में स्थित मीनाक्षी मंदिर का निर्माण करवाया था। 43 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि प्रसिद्ध तेलुगु कवि तेनाली राम रामकृष्ण किसके दरबार में रहते थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी कृष्ण राय के शासनकाल में दोस्तों उनके दरबार में तेनाली राम रामकृष्ण रहते थे। 44 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि बहमनी राजवंश के अंतिम शासक माने जाते हैं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी कलीमुल्ला या फिर कलीम मुल्ला जिनका नाम था, वे दोस्तों बहमनी साम्राज्य के अंतिम शासक माने जाते हैं। 44 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्न में से कृष्ण राय किस वंश के शासक थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी तुलुव वंश के शासक थे कृष्ण राय। कृष्ण राय दोस्तों तुलुव वंश के नहीं बल्कि विजयनगर साम्राज्य के सबसे प्रतापी एवं मुख्य शासक माने जाते हैं। 46 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर में बहमनी राज के मध्य युद्ध में सर्वप्रथम किस शासक ने बारूद का प्रयोग किया था? यानी कि सर्वप्रथम बारूद का प्रयोग किसने किया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोस्तों मोहम्मद शाह प्रथम। मोहम्मद शाह प्रथम दोस्तों बहमनी राज का शासक था, जबकि दोस्तों बाबर ने 1526 ईस्वी में पानीपत के प्रथम युद्ध में दोस्तों पहली बार तोपों का प्रयोग किया था। और पानीपत का प्रथम युद्ध दोस्तों बाबर और इब्राहिम लोदी के मध्य लड़ा गया था, जिसमें बाबर विजयी हुआ था और इब्राहिम लोदी मारा गया था।
फोर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि कृष्ण देव राय द्वारा लिखित पुस्तक जामवती कल्याणम किस भाषा से संबंधित है? तो दोस्तों कृष्ण राय जी ने जामवती कल्याणम नामक पुस्तक लिखी थी किस भाषा में? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, संस्कृत भाषा में। जबकि दोस्तों एक रचना आमुक्त माल्य लिखी थी कृष्णदेव राय जी ने, वो तेलुगु भाषा में लिखी थी। फोर्टी एट नंबर क्वेश्चन है हमारा कि हर विराम नामक रचना किसके द्वारा लिखी गई है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, श्रीनाथ जी द्वारा। फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही नहीं है? तो एक तरफ दोस्तों देश दिए गए हैं और दूसरी तरफ उसे संबंधित यात्री। जैसे कि दोस्तों निकोलस कोंटी एक इटली यात्री था, ये ऑप्शन सही है, जो दोस्तों देवराय प्रथम या देवराय फर्स्ट के शासनकाल में आया था। फर्नानो नुनीस दोस्तों एक पुर्तगाली यात्री था, ये भी ऑप्शन सही है। इस प्रकार दोस्तों अब्दुल रज्जाक एक फ्रांसीसी यात्री था, ये भी ऑप्शन सही है। तो तीन ऑप्शन सही हैं, इस प्रकार राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। दोस्तों इब्न बतूता स्पेन का रहने वाला नहीं था, बल्कि ये दक्षिण अफ्रीका के मोरक्को देश का निवासी था। फिफ्टी नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर साम्राज्य का अंतिम वंश किसे माना जाता है? तो दोस्तों विजयनगर साम्राज्य में टोटल चार वंशों ने शासन किया था, उनमें से अंतिम वंश माना जाता है आरवीडु वंश और इसका प्रथम वंश माना जाता है संगम वंश, जिसकी स्थापना हरिहर एवं बुक्का नामक दो भाइयों द्वारा की गई थी। 51 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर के शासक कृष्णदेवराय ने निम्न में से कौन सा नगर बसाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B, Nagalpur. Nagalpur और इसके अलावा दोस्तों एक हासपेट नामक शहर का निर्माण भी कृष्णदेवराय जी ने करवाया था। 52 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर साम्राज्य के संदर्भ में कौन सा कथन सही है? हरिहर एवं बुक्का ने इस विजयनगर की स्थापना की थी, ये ऑप्शन सही है। विजयनगर भारत का दक्षिण राज्य है, ये भी ऑप्शन दोस्तों सही है। तो इस प्रकार इसका सही आंसर हो जाएगा option number C, A B दोनों। 53 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित में से किसको विजयनगर राज्यसभा के राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number D, Abdul Razzaq. दोस्तों एक फ्रांसीसी यात्री था जो देवराय सेकंड यानी कि देवराय द्वितीय के शासनकाल में आया था। इसको दोस्तों विजयनगर राज्यसभा का राजदूत के रूप में नियुक्त किया गया था। 54 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर को वर्तमान में किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर सी, हम्पी के नाम से। 55 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि विजयनगर साम्राज्य का विस्तार निम्न में से किस क्षेत्रों में था? तमिलनाडु, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश या उपयुक्त सभी? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, उपयुक्त सभी में दोस्तों विजयनगर साम्राज्य विस्तारित था। 56 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक कौन था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर डी, हरिहर द्वितीय दोस्तों महाराजा धीराज की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक था।
57 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि बाबर ने अपनी आत्मकथा तुजुक के बाबरी में किस शासक को दक्षिण भारत का सर्वाधिक शक्तिशाली शासक बताया है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी दोस्तों कृष्णदेव राय के समकालीन थे बाबर, और बाबर ने दोस्तों कृष्णदेव राय का वर्णन तुजुक के बाबरी अपनी आत्मकथा में किया है और उन्होंने भारत का यानी कि दक्षिण भारत का सबसे शक्तिशाली शासक बताया है कृष्णदेव राय जी को। 58 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि तुंगभद्रा नदी पर सर्वप्रथम नहरों का निर्माण किस शासक ने करवाया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर ए देवराय प्रथम ने दोस्तों तुंगभद्रा नदी पर सर्वप्रथम नहरों का निर्माण करवाया था। 59 नंबर क्वेश्चन है हमारा कि तालीकोटा के युद्ध में कहाँ के शासक ने भाग नहीं लिया था? तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ऑप्शन नंबर बी बरीद के शासकों ने दोस्तों तालीकोटा के युद्ध में भाग नहीं लिया था। नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है हमारा कि बहमनी साम्राज्य के संस्थापक अलाउद्दीन हसन बहमन शाह का वास्तविक नाम था। तो इसका सही आंसर हो जाएगा दोस्तों option number B Hasan Gangu दोस्तों अलाउद्दीन हसन बहमन शाह का वास्तविक नाम था, जिन्होंने बहमनी साम्राज्य की स्थापना तेरह सौ सैंतालीस ईस्वी में की थी। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। यदि दोस्तों आपने बहमनी साम्राज्य और विजयनगर साम्राज्य के थ्योरी वीडियो नहीं देखे हैं तो थ्योरी वीडियो आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर देख सकते हैं, लिंक मैं दे दूंगा। इसके अलावा दोस्तों इसकी Pdf भी आप फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड कर सकते हैं, उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care and good bye.